हेलो दोस्त आपका मेरे चैनल पर स्वागत है आज मैं स्वामी विवेकानन्द की मा की महिमा की कहानी लेकर आई हूँ कि स्वामी विवेकानन्द ने कैसे मा की महिमा को समझाया था स्वामी विवेकानन्द का जन्म कलकत्ता में हुआ था स्वामी विवेकनन के गुरू राम, क्रिशन, प्रम, हंस थे स्वामी विवेकनन कहते थे उठो और जागो और तब तक मत रुको जब तक तुम अपना लक्ष प्राप नहीं कर लेते सीखना जीवन प्रियंत चलने वाली प्रकिरिया है जब तक जीना है तब तक सीखना है अनुबा भी जगत में सरसेष्ट सिख सक है स्वामी जी कहते थे मा से बड़ा धहर्यवान इस संसार में कोई नहीं है एक बार स्वामी वेकनंग जी से एक जिग्यासू ने प्रेसंद किया मैंने आपकी बहुत ख्याती सुनी है मैं अपना एक प्रेसंद लेकर कई विद्वानों के पास गया लेकिन कोई भी उसका उचीत उत्तर नहीं दे पाया असल में मैं यह जानना चाहता हूं कि इस दुनिया में मा की महिमा किस कारण से गाई जाती है जब बच्चे का जन्म होता है तो उसका जिम्मेदा तो उसका पिता भी होता है वह भी बच्चे के लालन पालन में उसकी मा की तरह योगदान देता है वह भी बच्चे के लिए सब कुछ करना चाहता है और करता भी है जब विवेकनन्द ने उसकी बात सुनी तो स्वामी विवेकनन्द मुस्कराए और बोले तुम्हारी बात का समधान मैं अवस्य करूँगा लेकिन बाद में पहले तुम एक काम करो जाओ कहीं से पांच सेर वजन का एक पत्थर लेकर आओ वो जिग्यासु सोचने लगा कि मैं क्या पूछ रहा हूँ स्वामी जी उसका समधान करने के बजाए मुझे पत्थर मंगवा रहे हैं न जाने उस पत्थर का क्या करेंगी वह व्यक्ति स्वामी जी के कहने के अनुसार पत्थर लेकर आ गया उसके बाद स्वामी जी ने उससे कहा अब तुम ऐसा करो कि इस पत्थर को किसी कपड़े में लपेट कर अपने पेट पर बांध लो और 24 गंटे बाद मेरे पास आओ तब मैं जरूर तुम्हारे प्रसन का उतर दूँगा स्वामी जी के आदेश के अनुसार उस व्यक्ति ने पत्थर को कपड़े में लपेट कर अपने पेट पर बांध लिया और महां से चला गया किन्तु उस पत्थर के कारण उसे जल्दी ही परिशानी और ठकान होने लगी अब वे अपना कोई भी काम ठीक धंसे नहीं कर पा रहा था लाम होते होते तो उसके लिए उस पत्थर का बोज समाले वे चलना फिरना भी भारी हो गया आखिरकार वे ठका हारा स्वामी विवेकनन के पास पहुचा और थोड़ा सा जिजगते वे बोला मैं इस पत्थर को अब और अधिक देर तक अपने पेट पर नहीं बांद सकता हूँ एक प्रसंद का उत्तर पाने के लिए मैं इतनी बड़ी सजा क्यूं भुगतूँ गर का सारा काम करती है संसार में मा के सिवाए कोई इतना धहर्यवान और सहनसील नहीं है इसलिए मा की महिमा हर जंगे गाई जाती है उस व्यक्ति को अपने प्रसंद का उत्तर अब तक मिल चुका था उसने स्वामी विवेकर नंद को प्रणाम किया और महा से चला गया यही है मा की महिमा